अस्सलाम guys, welcome to NB Learning. हम कर रहे हैं Ismail Abid की बुक draft वाला चैप्टर हम कर रहे हैं। आज हमारे पास क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर फाइव होगा I think, number आप आगे पीछे देख लीजिएगा। तो सवाल है हमारे पास, हमें गिवन डाटा में से टी टू मालूम करना है, यानी कि चिमनी का जो है वो हमने टेम्परेचर मालूम करना है। उसके लिए उसने हमें डाटा दिया हुआ है, एच दिया हुआ है थर्टी फोर मीटर, डी दिया हुआ है draft twenty M M H two O, W दिया हुआ है हवा का वज़न अठारह, और टी वन उसने हमें दिया हुआ है, उसको कैल्विन में कन्वर्ट कर लेंगे, थ्री हंड्रेड हो जाएगा, और टी टू हमने मालूम करना है। फार्मूला हमारे पास वही रहेगा पुराना, और इस फार्मूले में आप थोड़ी सी चीज़ें क्लियर कर लें, क्योंकि Ismail Abid की बुक में उसने जो है कभी डब्ल्यू की जगह पे एम यूज़ किया हुआ है, कभी एम की जगह पे डब्ल्यू यूज़ किया हुआ है, तो ये मसला नहीं है। आप एम भी यूज़ कर सकते हैं, मेरे ख्याल से अगर डब्ल्यू यूज़ करें, एक ही नोटेशन रखें तो बेहतर है। और दूसरी चीज़ ये है कि किसी किसी सवाल में वो दो लाइनें लगा रहा है फार्मूले के साइडों पे, वो आप देख रहे होंगे, वो उसको कहते हैं मॉड। तो वो मॉड आप लगा सकते हैं, ठीक है, और नहीं भी लगा सकते। अगर जो फार्मूला मैंने लिखा है, जिस तरीके से फार्मूला मैंने लिखा है, अगर आप ऐसे लिखेंगे तो फिर आपको मॉड लगाने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर फार्मूला आप Ismail Abid के तरीके से लिखते हैं तो फिर आपको मॉड लगाना पड़ेगा। बेसिकली मॉड का मकसद ये होता है कि मॉड मॉड जो है वो आपके नेगेटिव साइन को ख़त्म कर देता है। यानी कि अगर आपका क्वेश्चन इस दो लाइनों के अंदर आएगा तो वो जो भी आंसर होगा, भले वो नेगेटिव हो, आप उसको पॉजिटिव ही लिखेंगे। तो ये चीज़ थी ताकि मैं आपको क्लियर कर दूं। और इससे अगला जो क्वेश्चन है वो एज़ it is यही है, और उसने थोड़ा सा उसमें हेरा फेरी करने की कोशिश की है, फार्मूला भी यही है, सब कुछ यही है, उसने बस जो है ना पॉइंटों में आगे पीछे करके जो है वो उसके साथ खेलने की कोशिश की है। लेकिन इससे अगला वाला सवाल वो मैं नहीं करूँगा, क्योंकि वैल्यूज़ भी सेम है, हर चीज़ सेम है, और आंसर में उसने थोड़ा सा फ़र्क डाल दिया है, तो मेरे ख्याल से उस सवाल को करने की ज़रूरत नहीं है। तो सवाल यही काफ़ी है। तो स्टार्ट करते हैं। फार्मूला हमारे सामने है, इसमें आप सारी वैल्यू पुट कर दें, बिल्कुल आसान है। सामने आपके पास डाटा लिखा हुआ है, आपने सिर्फ पुट करना है। उसके बाद आपने क्या करना है, सारी वैल्यूज़ पुट करने के बाद आगे हम इसको सॉल्व करेंगे। Three five three multiply by thirty four, इसको आप मल्टीप्लाई कर दें, डी की वैल्यू ट्वेंटी डाल दें। और आगे आप हम क्या करेंगे कि ये जो देखें जो मैथ का असूल होता है ना, कि इसका असूल ये है कि सबसे पहले जो वैल्यू आपको ब्रैकेट में दी हुई है ना, आपने उसको सॉल्व करना है। बाहर वाली को भी आप सॉल्व करें जहाँ तक हो सकती है, लेकिन सबसे पहले जो हमारी प्रायोरिटी होती है वो जो ब्रैकेट के अंदर वैल्यूज़ होती हैं उसको हमने सॉल्व करना होता है। तो इसको हम सॉल्व कैसे करेंगे, आप देख लें कि राइट साइड पे अठारह जमा एक डिवाइडिंग बाई अठारह आ रहा है, तो अठारह और एक उन्नीस हो जाएगा, उन्नीस बटे अठारह हो जाएगा। अब आप क्या करें, हमेशा आपको पता होना चाहिए कि मैथ में कुछ रूल्स होते हैं। सबसे पहले आप जो है मल्टीप्लाई करते हैं, फिर डिवाइड करते हैं, फिर सब्ट्रैक्शन करते हैं, फिर एडिशन करते हैं। तो मल्टीप्लाई और एडिशन जो है, मल्टीप्लाई और डिवीज़न यानी कि ज़रब और तकसीम, इन दोनों में से आप कोई भी पहले कर सकते हैं, लेकिन एडिशन सबसे बाद में होती है। तो आप सबसे पहले ब्रैकेट में देखें तो आपको मल्टीप्लिकेशन यानी कि ज़रब का निशान नज़र आएगा। तो सबसे पहले आपने वो वैल्यू को सॉल्व करना है जिसमें एक तो ब्रैकेट के अंदर हो और ब्रैकेट के अंदर भी आपने प्रेफरेंस देखनी है। अगर मल्टीप्लिकेशन और डिवीज़न हो रही है तो वो आपने पहले कर लेनी है। मल्टीप्लिकेशन आप पहले करें या डिवीज़न आप पहले करें, उसका कोई इशू नहीं होता। अब आप अब आप ऐसा करें, देखें ये हो जाएगा उन्नीस बटे अठारह। अब आप ऊपर वाली वैल्यू को, उन्नीस को आप एक से मल्टीप्लाई करें तो उन्नीस आएगा और अठारह को टी टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो अठारह टी टू आ जाएगा। अब हमने क्या करना है इसको, इसका ना हमने एलसीएम ले लेना है। इसको हम उर्दू में जुज़ाफ़िकल भी कहते हैं या आप इंग्लिश में उसको एलसीएम भी कह सकते हैं। एलसीएम लेने का तरीका कार ये होता है कि इसके दो तरीके हैं, या तो बटे के नीचे वाली जितनी भी वैल्यूज़ होती हैं उन सबको आप मल्टीप्लाई कर दें, ये एक तो ये रूल है इसका। और दूसरा होता है कि अगर कोई, अगर वैल्यू तीनों सेम है तो फिर आप एक लेंगे, यानी कि बटे में अगर तीनों के बटे में दो होगा तो आप दो लेंगे, एक ये तरीका भी होता है। और अगर एक एक के बटे में दो हो, चार हो और छः हो तो आप क्या करेंगे, फिर दो को लेंगे जो सबको जो है वो डिवाइड कर रहा होगा। खैर हम इतनी उसमें नहीं पढ़ते, जो हमारा सवाल है हम उस पर ही रहते हैं। तो आपने क्या करना है, सिंपल एलसीएम या जुज़ाफ़िकल लेने के लिए आपने क्या करना है, नीचे वाली वैल्यू को मल्टीप्लाई कर देना है और बटे के नीचे लिख देना है। जैसे 300 मल्टीप्लाई बाय अठारह मल्टीप्लाई बाय टी टू, ये हमारे डिनोमिनेटर में आ गया, यानी बटे के नीचे वाले हिस्से में हमने तीनों वैल्यूज़ को मल्टीप्लाई करके नीचे लिख दिया। ये काम तो आसान है, जो भी बटे के नीचे वैल्यू होंगी जुज़ाफ़ कर लेने के लिए आप उनको मल्टीप्लाई कर दें तो वो बटे के नीचे में तीनों वैल्यूज़ आ जाएंगी। अब असल काम आता है ऊपर वाली वैल्यूज़ को किस तरह से बनाना है। तो ऊपर वाली वैल्यूज़ को बनाने के लिए हमने क्या करना है, आप सबसे पहले तो आप एलसीएम लेना आसान है, इतना मुश्किल नहीं होता, मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ, लेकिन आपने इसकी प्रैक्टिस ज़रूर करनी है। अच्छा, आप देखें कि हमारे हमने बटे में ले लिया तीन सौ मल्टीप्लाई बाय अठारह और टी टू। अब ऊपर वाली वैल्यूज़ हमने किस तरह से बनानी है, इसका तरीकाकार ये होता है कि अब बटे में देखें तीन सौ मल्टीप्लाई बाय अठारह टी टू है, तो आप अपनी लेफ़्ट साइड पे देखें हमारे पास जो है वो दो बटे थे, यानी दो फ्रैक्शन थी, एक वन डिवाइडेड बाय थ्री हंड्रेड और दूसरी थी हमारे पास उन्नीस अठारह जमा एक उन्नीस डिवाइडिंग बाय अठारह टी टू। इसको अगर हम मल्टीप्लाई कर दें तो एक स्टेप मैंने इसमें शॉर्ट किया है, यानी कि अठारह जमा एक उन्नीस डिवाइडिंग बाय अठारह, इसको आप अगर वन ओवर टी टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा उन्नीस डिवाइडिंग बाय अठारह टी टू। तो हमारे पास ये दो फ्रैक्शन यानी कि दो बटे बन जाएंगे। अब हमने क्या करना है, इसका आसान तरीका ये होता है कि आप देखें वन ओवर थ्री हंड्रेड है, आपने बटे में पहले ले लिया थ्री हंड्रेड मल्टीप्लाई बाय अठारह टी टू। आपने ऊपर वाली वैल्यूज़ को फाइंड करना है कि ऊपर हमने कैसे लिखना है। तो आपने क्या करना है, पहली वैल्यूज़ को आपने लेफ्ट साइड पे देखना है। पहली वैल्यू हमारे पास थी वन ओवर थ्री हंड्रेड। अब आपने क्या करना है, जो बटे में हमने लिया हुआ था थ्री हंड्रेड मल्टीप्लाई अठारह टी टू। अब क्या करेंगे, ये तीन सौ जो है वन ओवर थ्री हंड्रेड ये कट जाएगा जो हमने डिनोमिनेटर में लिया था थ्री हंड्रेड उससे। जब ये उससे कट जाएगा तो आप डिनोमिनेटर में देखेंगे कि हमारे पास क्या बचेगा, अठारह टी टू बचेगा। अब ये अठारह टी टू क्या हो जाएगा, ऊपर वाले वन से मल्टीप्लाई होगा, सही है। यानी कि जो डिनोमिनेटर में वैल्यू होती है, यानी कि तीन तीन सौ मल्टीप्लाई बाय अठारह टी टू, इसको आप डिवाइड करेंगे तीन सौ के ऊपर, यानी कि तीन सौ कट जाएगा, तीन सौ और फिर जो वैल्यू बचेगी आपने उसको ऊपर वाली वैल्यू से मल्टीप्लाई करना है, यानी कि तीन सौ तीन सौ से कट गया, बाकी बचा अठारह टी टू, अठारह टी टू मल्टीप्लाई होगा वन से, तो हमारे पास आ जाएगा, जब अठारह टी टू वन से मल्टीप्लाई होगा तो हमारे पास आ जाएगा अठारह टी टू आ जाएगा। अच्छा, अब आगे चलते हैं, दोनों आप देखें दोनों बटों के दरमियान माइनस का साइन है, तो आपने क्या करना है, माइनस का साइन दे देना है। अच्छा, अब माइनस के साइन देने के बाद अब आपने दोबारा देखना है। अब हमारे पास जो दूसरी फ्रैक्शन है वो है उन्नीस डिवाइडिंग बाय अठारह टी टू, यानी उन्नीस डिवाइडिंग बाय अठारह टी टू। अब आपने क्या करना है, हमने जो ज़ाफ़ का लिया एलसीएम लिया था वो था हमारे पास थ्री हंड्रेड मल्टीप्लाई बाय अठारह टी टू। अब आप देखें, अब इसको डिवाइड करें अठारह टी टू पे, तो अठारह टी टू तो अठारह टी टू से कैंसिल हो जाएगा, बाकी क्या बचेगा तीन सौ। अब ये तीन सौ क्या करेगा, अठारह और एक जो उन्नीस है ऊपर वाला उन्नीस, ये तीन सौ ऊपर वाले उन्नीस से जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा, जो कि आप देख रहे हैं स्लाइड में, ये तीन सौ उन्नीस से मल्टीप्लाई हो जाएगा। ये था एलसीएम। ये इसको आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी थोड़ा सा, जिन लोगों का आता है अच्छी बात है, जिनको नहीं आता वो इसकी प्रैक्टिस कर लें, क्योंकि इसमें जो है आपको थोड़ा सा इशू हो सकता है। तो I hope कि एलसीएम आपको समझ में आ गया होगा। आसान तरीका है, नीचे वाले बटे में जो भी वैल्यू हो उसको आप तीनों को ज़रब दे दें, बटे के नीचे लिख लें, फिर आप बटे के नीचे लिखने के बाद आप इसको जो है, जो आपकी पहली रकम है वन ओवर थ्री हंड्रेड, इसको डिवाइड करें डिनोमिनेटर वाली जो आपने एलसीएम लिया उस पर, तो अठारह टी टू बचेगा, अठारह टी टू वन से मल्टीप्लाई होगा। और उसके बाद इसी तरह से आप दूसरी फ्रैक्शन पे आ जाएंगे जो है हमारी उन्नीस बटे अठारह टी टू। अब आप यही तीन सौ मल्टीप्लाई अठारह टी टू को आप डिवाइड करें तो हमारे पास अठारह टी टू कैंसिल आउट हो जाएगा, बचेगा तीन सौ, और तीन सौ जो है हमारे पास ऊपर उन्नीस से मल्टीप्लाई हो जाएगा। ठीक है, दूसरी वैल्यू में अठारह टी टू को हमने एक से मल्टीप्लाई, क्योंकि मल्टीप्लाई किया था क्योंकि वन ओवर थ्री हंड्रेड था तो ऊपर एक था, तो उसने एक से मल्टीप्लाई किया। तो इधर हमने क्या किया, उन्नीस से मल्टीप्लाई किया क्योंकि इसके ऊपर जो है वो उन्नीस है। आ, मैं इसको एक्सप्लेन करने की कोशिश करूंगा। सवाल थोड़ा सा जो है इतना डिफ़िकल्ट नहीं है, लेकिन मैं वीडियो थोड़ी सी लेंथी तो हो जाएगी, लेकिन यह है कि आपको समझ आना चाहिए। तो अब देखें एलसीएम के तो मैंने काफ़ी एक्सप्लेन कर दिया, बाकी आप प्रैक्टिस कर लें, इंशाल्लाह काम सही हो जाएगा। तो अब आगे चलते हैं, हमारे पास बीस इज़ इक्वल टू आ गया, आपने मल्टीप्लाई कर लिया थ्री फाइव थ्री को थर्टी फोर से आ जाएगा बारह हज़ार दो सौ। अच्छा, अब अंदर हमारे पास जो वैल्यूज़ आई हैं हम अब देख लेते हैं। तीन सौ को मल्टीप्लाई करेंगे अठारह टी टू से, तो हमारे पास आ जाएगा चौवन टी टू नीचे, और ऊपर हमारे पास जो है आप तीन सौ को उन्नीस से मल्टीप्लाई करें तो हमारे पास अठारह T two minus fifty seven hundred आ जाएगा। आगे चलते हैं, आगे चलेंगे तो हमने क्या करना है, बारह हज़ार दो सौ, क्योंकि ये ब्रैकेट के बाहर है, जब ये अंदर जाएगा तो दोनों वैल्यूज़ के साथ मल्टीप्लाई होगा। तो बारह हज़ार दो सौ को आपने मल्टी मल्टीप्लाई करना है अठारह टी टू के साथ, माइनस बारह हज़ार multiply by fifty seven hundred. यानी कि जब बारह हज़ार दो को अंदर मल्टीप्लाई करेंगे तो वो अठारह टी टू से भी मल्टीप्लाई होगा और फिफ्टी सेवन से भी मल्टीप्लाई होगा। सिंपल हमने अंदर उसको मल्टीप्लाई करवाया। मल्टीप्लाई कराने के बाद आप देख लें क्या वैल्यूज़ आती हैं। Two one six zero three six T two और काफ़ी बड़ी वैल्यू आ गई हैं, ठीक है। इसको और नीचे वाली वैल्यूज़ डिनोमिनेटर में आप देखें तीन सौ को आपने मल्टीप्लाई किए गया अठारह टी टू से तो चौवन सौ टी टू आ गया, ठीक है। और इज़ इक्वल टू हमारे पास ट्वेंटी draft है। अब आपने क्या करना है, अब हमने करना है क्रॉस मल्टीप्लिकेशन। क्रॉस मल्टीप्लिकेशन आपने कहते हैं जिसको ज़रब चिल्ले पाई उर्दू में भी कहते हैं। आपने क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करनी है तो क्रॉस मल्टीप्लिकेशन में क्या हो जाएगा, पाँच हज़ार चार सौ टी टू मल्टीप्लाई हो जाएगा ट्वेंटी से, और हमारे पास दूसरी साइड पे क्या रह जाएगा, जो ऊपर वाली वैल्यू होगी, यानी कि टू वन टी टू वाली वैल्यू जो है वो एक तरफ कर लेंगे हम, ठीक है। अब हमने क्या करना है, सिंपल है, आप क्या करें मल्टीप्लाई कर दें चौवन सौ टी टू को बीस से, तो हमारे पास one zero eight triple zero T two आ जाएगा। अब सिंपल आसान है, आप री अरेंजमेंट करते जाएं और आपका जो है क्वेश्चन हल होता जाएगा। अब आप टी टू वाली वैल्यूज़ को एक तरफ ले जाएं, यानी कि ये एक लाख आठ हज़ार टी टू, इसको आप ले जाएं दूसरी तरफ, और ये जो six eight four double one four double zero यानी कि छः लाख चौरासी हज़ार ग्यारह हज़ार को आप ले जाएं दूसरी तरफ, तो ये माइनस है उधर जाके प्लस हो जाएगा, और दस हज़ार एक लाख आठ हज़ार टी टू जो है ये पॉजिटिव का है, उधर जाके नेगेटिव का हो जाएगा। देखें टी टू वाली वैल्यूज़ आपस में से माइनस हो जाएंगी। माइनस होने के बाद हमारे पास जो है वो जब दोनों को माइनस करेंगे तो टी टू वाली दोनों वैल्यूज़ यानी कि ये है two one six zero three six T two minus one zero eight triple zero T two, इन दोनों को आप माइनस करें तो हमारे पास आ जाएगा one zero eight zero three six, ठीक है। तो हमारे पास ये आ जाएगा। अब आपने क्या करना है, सिंपल जो भी वैल्यू टी टू की आई है आपने उधर उसको दूसरी साइड पे जो हमारी बड़ी रकम है six eight four double one four zero, इसको आपने डिवाइड कर देना है one zero eight zero three six पे, तो हमारे पास आंसर आ जाएगा केल्विन में छः सौ तैंतीस इशारिया दो केल्विन। अब आप क्योंकि केल्विन को डिग्री में लेके जाना है तो आप दो टू सेवेंटी थ्री को उसमें से माइनस कर दें तो हमारे पास three sixty point two degree आ जाएगा टी टू का आंसर, ठीक है। तो ये क्वेश्चन जो है आपने प्रैक्टिस करना है, मेरे हिसाब से ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और एक और चीज़ मैं एंड पे आपको बताता चलूँ कि अगर आपको फार्मूले पे किसी पे शक हो, कोई फार्मूला ना समझ आए, तो ये जो फार्मूले हैं Ismail Abid ने एक boiler engineering की बुक है, इंग्लिश बुक है, उसका नाम है क्वेश्चन एंड आंसर के नाम से है, लाइट boiler ऑपरेशन, नीले रंग की एक बुक होगी। ये सवाल भी इसने वहाँ से उठाए हैं और ये फार्मूले भी इसने वहाँ से उठाए हैं। आपको नेट पे boiler boiler की जो वेबसाइट है वो उस पर आपको मिल जाएगी। अगर आप मज़ीद उसको स्टडी करना चाहते हैं तो उसमें बहुत एडवांस फार्मूले भी हैं, लेकिन क्योंकि हमारी कोर्स आउटलाइन यही है तो हमने Ismail Abid की बुक ही करनी है, इधर उधर नहीं जाना, क्योंकि मेरे पास तो टाइम नहीं है। तो मैं जो इंपॉर्टेंट चैप्टर्स हैं उनको प्रायोरिटी पे कर रहा हूँ, और अगर किसी ने ज़्यादा स्टडी करनी है तो वो इंग्लिश वाली बुक भी कर सकता है। I hope कि ये सवाल आप लोगों को समझ में आ गया होगा और अगर आपको कुछ नहीं समझ आया तो आप मेरी वीडियो में कमेंट्स कर सकते हैं, मैं अगली वीडियो में इंशाल्लाह उनका जवाब दे दूँगा।